Hello students, Rhombus Education के इस प्लेटफॉर्म पे एक बार फिर आपका स्वागत है। हम लोग कर रहे थे मध्यकालीन भारत और इस मध्यकालीन भारत में हम लोग कल की क्लास में हमने देखा राजपूत राज्यों जो मध्यकालीन भारत के अंदर उभर कर इतिहास में हमारे सामने आए। कल की क्लास के बाद में एंड में हमने एक बात की थी कि आज हम क्षेत्रीय राजवंशों के उदय की बात करेंगे। वो स्पेशली केवल राजपूत राज्यों की बात की थी, इसके साथ साथ और भी बहुत से राजवंश थे जो भारत के विभिन्न क्षेत्रों में, क्योंकि दिल्ली सल्तनत नई नई स्थापित हुई थी, ये आप सब जानते हैं, और वो स्टार्टिंग के अंदर साम्राज्यवादी नीतियों की बजाय उनके पास जो राज्य थे उनके अंदर अपनी प्रशासनिक व्यवस्था को मजबूत करने में लगे हुए थे। वहीं दूसरी तरफ जैसे ही गुप्तकाल समाप्त हुआ और गुप्तकाल के बाद उत्तर गुप्तकाल आया, तो वहां पर नॉर्थ इंडिया के अंदर तो एक बार हम मान के चलते हैं कि यहाँ पर हर्षवर्धन का राज था, लेकिन उसकी मृत्यु के बाद भी भारत में छोटे-छोटे राजवंश, क्षेत्रीय राजवंशों का उदय हो गया। तो आज हम उन्हीं क्षेत्रीय राजवंशों की बात करेंगे। मध्यकालीन भारत के ये बहुत महत्वपूर्ण पार्ट हैं। तो चलिए हम लोग शुरू करते हैं हमारे क्षेत्रीय राजवंशों का उदय। आज का हमारा चैप्टर है और इसके अंदर सबसे पहले हम बात करेंगे चालुक्य वंश की। चालुक्य वंश, चालुक्य वंश पूर्व मध्यकाल में अनेक चालुक्य राजवंशों से, राजवंशों ने शासन किया, जिनमें से कुछ महत्वपूर्ण थे जिनकी हम बात करते हैं। एक है बादामी के चालुक्य, इन्हें प्रारंभिक या पश्चिमी चालुक्य भी कहते हैं। दूसरे हैं कल्याणी के चालुक्य, इन्हें भी पश्चिमी चालुक्य ही कहते हैं। आंध्र या दक्षिण में स्थित वेंगी के चालुक्य, इन्हें पूर्वी चालुक्य बोलते हैं, यानी कि पूर्वी क्षेत्र में भारत के राज करने वाले। बादामी के चालुक्यों का वास्तविक संस्थापक पुलकेशिन प्रथम को माना गया है। कल्याणी के चालुक्यों का संस्थापक तैलप द्वितीय को माना गया है और वेंगी के चालुक्यों की स्थापना पुलकेशिन द्वितीय के भाई विष्णुवर्धन प्रथम द्वारा की गई। बादामी के चालुक्य या पश्चिमी चालुक्य, अब हम उस राजवंश की पहले बात करते हैं। देखिए, जिस समय उत्तरी भारत में गुप्त साम्राज्य के पतन के पश्चात अनेक स्वतंत्र राज्यों का उदय हुआ, ठीक उसी समय दक्षिण में कई राज्यों का जन्म हुआ।
सातवाहनों के पश्चात सुदूर यानी कि दूर दक्षिण में तीन राज्यों का उदय हुआ था, पांड्य, चोल और चेर। इन राज्यों के विषय में संगम साहित्य से हमें जानकारी मिलती है। इन तीन राज्यों के पतन के पश्चात छठी शताब्दी में दक्षिण भारतीय राजनीति में नई शक्तियों का उदय हुआ और चालुक्य इनमें प्रमुख थे। चालुक्यों ने दक्षिण के एक बड़े भूभाग पर अधिकार कर स्थापित करने के साथ ही कला, साहित्य और धर्म के विकास को प्रभावित किया। चालुक्यों ने छठी शताब्दी के आरंभ में पश्चिमी दक्षिण में अपना राज्य स्थापित किया, जिसके कारण इन्हें पश्चिम के चालुक्य भी कहा जाता है। विक्रमांक देव चरित जो काव्य है, इसमें इस वंश की उत्पत्ति भगवान ब्रह्म के चुलुक से बताई गई है। कैरो ताम्र ताम्रपत्र के अनुसार जय सिंह चालुक्य इस वंश का प्रथम ऐतिहासिक शासक था। रणराग ने गदा युद्ध में कुशल होने के कारण रणराग सिंह की उपाधि धारण की। पुलकेशिन प्रथम इस वंश का प्रथम प्रतापी सम्राट तथा वास्तविक संस्थापक माना जाता है। इसने वातापी या बादामी को राजधानी बनाया। इसने कई अश्वमेघ यज्ञ संपन्न कराए। कीर्तिवर्मन प्रथम पुलकेशिन प्रथम का पुत्र था। महाकूट स्तंभ लेख से प्रमाणित होता है कि इसने बहु सुवर्ण एवं अग्निष्टोम यज्ञ को संपन्न कराया तथा पूर्ण पराक्रम एवं सत्याश्रय की उपाधि धारण की। कीर्तिवर्मन की मृत्यु के पश्चात उसके पुत्रों के अल्पवयस्क होने के कारण उसका भाई मंगलेश शासक बना था। अब हम बात करेंगे जो प्रथम प्रमुख बादामी के चालुक्य शासक हैं उनके बारे में, जो इतिहास में अपनी एक स्थान रखते हैं, अपना ऐतिहासिक महत्व होने के कारण ये हमारे लिए बहुत महत्वपूर्ण हो जाते हैं। इनमें से है पुलकेशिन द्वितीय। सबसे पहले हम इसकी बात करते हैं, एक महान शासक था पुलकेशिन द्वितीय, और यह कीर्तिवर्मन प्रथम का पुत्र था। इसने सत्याश्रय सत्याश्रय श्री पृथ्वी वल्लभ महाराज की उपाधि धारण की। इसने हर्षवर्धन को पराजित किया तथा परमेश्वर की उपाधि धारण की। इसने कृष्णा एवं गोदावरी के बीच के क्षेत्र पर हमला करके वेंगी को जीत लिया एवं अपने भाई विष्णुवर्धन को वहां नियुक्त किया। इसके साथ ही वेंगी में चालुक्य शाखा की नींव पड़ी। पुलकेशिन ने पल्लव शासक महेंद्र वर्मन पर 610 ईस्वी में हमला किया और उसे पराजित किया। महेंद्र वर्मन के जो उत्तराधिकारी हैं नरसिंह वर्मन प्रथम ने श्रीलंका के शासक मानवम के साथ मिलकर पुलकेशिन द्वितीय की राजधानी बादामी पर हमला कर दिया तथा 642 ईस्वी में उसे पराजित कर दिया।
और इसकी सूचना हमें रवि कीर्ति के एहोल अभिलेख से मिलती है। यह वो एहोल अभिलेख जिससे हमें ये ज्ञान प्राप्त होता है। इसके अंदर लिखा हुआ है कि ये युद्ध हुआ था और इस युद्ध में इसको पराजित किया गया था। निर्माण करवाया था। देखिए, ये है विरूपाक्ष महादेव मंदिर जो इनकी पत्नी ने बनाया था और ये है त्रिलोकेश्वर महादेव मंदिर। उस समय के हैं और बहुत ही शानदार हैं। विक्रमादित्य द्वितीय की अगर हम बात करें तो विक्रमादित्य द्वितीय ने कांची को बिना क्षति पहुंचाए वहां के राजसिंहेश्वर मंदिर को अधिक आकर्षक बनाने के लिए रत्नादि भेंट किए थे। ये है वो मंदिर राजसिंहेश्वर, इसको बिना कोई नुकसान पहुंचाए इसने रत्न भेंट किए कि इस मंदिर को इसी ढंग में जैसे बना हुआ है उसी कला के अंदर इसको और ज्यादा सुंदर बनाया जाए। उसने इस मंदिर की दीवार पर एक अभिलेख उत्कीर्ण करवाया। पल्लवों के वातापी कोंड की तरह कांचीन कोंड की उपाधि धारण की। अब हम बात करते हैं व्यापार की। चोलकाल में गोदामों तथा विक्रय केंद्रों को एरिविरिपत्तन कहा जाता था। पश्चिम से व्यापार करने वालों के लिए फारस तथा अरब गंतव्य स्थान था। फारस की खाड़ी में स्थित सिराफ बहुत महत्वपूर्ण बंदरगाह था। देखिए, फारस की खाड़ी जो प्रमुख बंदरगाह है उसका नाम सिराफ है। इस काल में चीन के साथ व्यापार में वृद्धि हुई। चीन में फार्मोसा के सामने मुख्य भूमि में एक भारतीय बस्ती भी थी। मार्कोपोलो अरबों द्वारा घोड़ों के व्यापार से अर्जित होने वाली भारी धनराशि तथा दक्षिण भारत के उन व्यापारियों पर टिप्पणी करता है जिन्होंने अरबों के साथ मिलकर घोड़ों के व्यापार पर एकाधिकार जमा रखा था। व्यापारियों का नियंत्रण वाणिज्य श्रेणियां करती थी। इनमें मणिग्रायम तथा वलंजियार महत्वपूर्ण थी। उसी तरह नानादेशी भी एक महत्वपूर्ण श्रेणी थी। इसकी व्यापारिक शाखाओं का विस्तार दक्षिण पूर्व एशिया से के सुमात्रा तक था। शिक्षा और साहित्य, लिटरेचर और एजुकेशन की अगर हम बात करें तो चोल शासकों ने अमृत सागर तथा बुद्ध मित्र जैसे प्रसिद्ध जैन तथा बौद्ध विद्वानों को संरक्षण दिया था। अमृत सागर ने याप्रुलंगम था यापरुंकाक्रिजे नामक दो प्रमाणिक ग्रंथ छंद शास्त्र पर लिखे। बुद्धमित्र की प्रमुख कृति वीर सोलियालम है। वह चोल शासक वीर राजेंद्र का महान तमिल विद्वान बताता है। रामानुज की प्रशंसा में उनके शिष्य तिरुवरंगत्तु अमुदनार ने रामानुज नुड्डंदादि की रचना की। वडगलई संप्रदाय तमिल भाषा का प्रयोग करते थे। वडगलई मरकट किशोर न्याय में विश्वास करता था, जबकि तंगलई मुर्जार किशोर न्याय में विश्वास करता था।
शैव संत नबी भंडार नबी ने शैव मंत्रों को धार्मिक ग्रंथों में शामिल किया। ये राजा राजराजा प्रथम एवं राजेंद्र के समकालीन थे। रामानुजाचार्य ने भक्ति आंदोलन एवं हिंदू धर्म के मध्य एक पुल का काम किया, एक सेतु का काम किया। कन्नड़ में धर्मोपदेश देने वाले माधव ने भी धर्म के साथ भक्ति का संतुलन बैठाने की कोशिश की। माधव के अनुसार विष्णु अपने भक्तों पर अनुग्रह अपने पुत्र वायु देवता द्वारा करते थे। रामानुजाचार्य उच्च वर्ग हेतु विशेष सुविधा स्वीकार करने हेतु भी इस बात के विरुद्ध थे कि शूद्रों को मंदिर में प्रवेश से वर्जित किया जाए। अर्थव्यवस्था, अगर हम इकोनॉमी की बात करें, भूमि या तो पंचायती राज के अधिकार के अंतर्गत होती थी अथवा भूमिधरों के निजी अधिकार में। ये भूमिधर अपना भुगतान राजा को करते थे। यहाँ सेवा विधि की पद्धति भी प्रचलित थी, जहाँ कुछ सेवा के बदले ऋण की आंशिक या पूर्ण राशि माफ कर दी जाती थी। यानी कि आप अगर किसी की सेवा कर रहे हैं वो आपकी सेवा से बहुत खुश है, प्रसन्न है, तो आपने उनसे जो ऋण ले रखा है, जो कर्ज ले रखा है या जो उधार ले रखा है, उसके कुछ हिस्सा माफ कर सकता था खुश होकर, या वो पूरी राशि भी माफ कर सकता था। परंतु साधारणतः ऐसा वहीं होता था जहां भूमि राजस्व की राशि कम होती थी, जैसे देवता के स्नान के लिए जल लाने पर मंदिर के देह में व्यक्ति मुक्त हो जाता था। ग्यारहवीं बारहवीं सदी में सेना में भी सेवा विधि का प्रारंभ हो गया। व्यापारी विनिमय के रूप में चिट्टी रामेली पेरिपांडु से कृषि उत्पादों को प्राप्त करते थे। चिट्टी रामेली पेरिपांडु किसानों का एक संगठन था जिसकी उत्पत्ति तमिल क्षेत्र में हुई थी। इस काल के प्रारंभ के गांव आर्थिक दृष्टि से आत्मनिर्भर थे, ऐसी बात नहीं है। ग्यारहवीं सदी से जब चोल काल में व्यापार विकसित हुआ तो नगरों का भी विकास हुआ और गांव की स्थिति भी बदली। पूर्वी तट पर महाबलीपुरम, कावेरीपट्टम, सालियूर, कोरकई तथा मालाबार तट पर क्विलोन के बड़े प्रतिष्ठान थे। एक व्यापारिक संघ एंडुडवार था। इसे आयोवेलूर के 500 स्वामियों के नाम से भी जाना जाता है। चोल देश में अनेक बस्तियों में वीर पट्टन होते थे। यहाँ पर ये व्यापारी स्थानीय सत्ता और केंद्रीय सरकार की मंजूरी से ही व्यापार के मामले में विशेषाधिकार का प्रयोग करते थे। त्रेनवर्स श्रेणी का व्यापार बर्मा, सुमात्रा इन सभी देशों से होता था। लगभग 1200 ईस्वी के मैसूर अभिलेख में 18 देशों के व्यापार करने वाले देसलातुगंडा नामक एक व्यापारिक संगठन का हमें उल्लेख भी मिलता है। ये हम बात कर रहे थे चोलकालीन प्रशासन की, नगर व्यवस्था, सैन्य व्यवस्था, अर्थव्यवस्था, हम सब इन सब की बात कर रहे थे।
कल आज समय हमें आगे बढ़ने की इजाज़त नहीं दे रहा है तो आज हमें इस चैप्टर को हमें यहीं रोकना पड़ेगा। कल यहाँ से हम फिर आगे शुरू करेंगे और क्षेत्रीय राजवंशों के बाकी जो पार्ट हैं, उनकी जो व्यवस्थाएं हैं, उनकी जो कलात्मक अभिव्यक्तियां हैं, उन पर हम डिस्कस करेंगे। इन क्षेत्रीय राजवंशों ने इतिहास में बहुत बड़ा अपना महत्वपूर्ण योगदान दिया, खासकर धर्म के क्षेत्र में, धर्म के क्षेत्र में और व्यापार के क्षेत्र में, क्योंकि सुदूर दक्षिण में जो ये राज्य थे ये केवल समुद्री किनारों पर बसे हुए थे, जहां से व्यापारिक गतिविधियां बहुत बढ़ पाई और प्रशासनिक व्यवस्था में भी इनका बहुत बड़ा रोल रहा। मध्यकालीन भारत में इन क्षेत्रीय राजवंशों ने अपना जो पार्ट रोल प्ले किया, जिस ढंग से ये उत्पन्न होकर हमारे सामने आए, उन पर हमने बात की चालुक्यों की, चोलों की। आगे जो और क्षेत्रीय राजवंश हैं या इनकी जो प्रशासनिक व्यवस्था है उन पर हम कल इसी समय Rhombus Education के इसी प्लेटफॉर्म से जब दोबारा मिलेंगे तो फिर यहीं से आगे शुरुआत करेंगे और फिर दोबारा बात करेंगे। कल दोबारा जब इसी प्लेटफॉर्म पे हम दोबारा मिलें, तब तक के लिए आपका दिन मंगलमय हो, शुभ हो। आप हमें इजाज़त दें। धन्यवाद।